वर्गी कृत बारंबारता साने समावेशी वर्ग, इंक्लूसिव प्लास जब संकली ताकड़े अधिक हूँ, उनके निवनतम वह अधिक्तम मान का अंतर भी ज्यादा हो, तो उनकी बारंबारता साने भी बहुत बड़ी बनती है ऐसी स्थिती में हम एक संख्या की बारंबारता ना निकाल कर संख्याओं के छोटे-छोटे समूहों की बारंबारता निकालते हैं इन समूहों को हम वर्ग कहते हैं उदारण एक, पचास ओवर के एक दिवसी क्रिकेट मैच में किसी टीम के द्वारा पतेक ओवर में बनाए गए रनों की संख्या निम्ना नुसार है 7, 8, 2, 5, 7, 12, 6, 20, 18, 9, 11, 5, 19, 10, 3, 6, 12, 8, 16, 0, 12, 7, 8, 11, 15, 13, 4, 7, 1 22, 2, 17, 1, 6, 21, 4, 9, 15, 0, 5, 1, 9, 26, 10, 14, 3, 16, 2, 6 और 8 इन आकड़ों से यदि पहले की तरह बारंबारता सानी बनानी हो तो हमें देखना पड़ेगा कि ऐसे कितने ओवर हैं जिनमें 0 रन बना है ऐसे कितने ओवर हैं जिनमें 1 रन बना है आदी ऐसा करते हुए हमें 26 तक जाना होगा क्योंकि पूरे मैच में एक ओवर ऐसा भी है जिसमें 26 रन बने है सोची कितनी बड़ी सानी बनेगी इतने ओवर हैं जिनमें 7 से 12 तक रन बने हैं। इसी तरह 13 से 18, 19 से 24, 25 से 30 तक रन आदी। इन संख्या समुवों को हम वर्ग क्लास कहते हैं। वर्ग हमारी आवशक्ता नुसार छोटे या बड़े हो सकते हैं। इस उदारन में आप 1 से 4, 5 से 8, 9 से 12 या 1 से 5, 6 से 10, 11 से 15 या कोई और वर्ग भी चुन सकते हैं। इन वर्गों की बारम पारता कैसे मालुम करें। बताएगा वर्गों में कोई एक वर्ग चुने। अब हर ओवर में बने रनों की संख्या को क्रमशा देखें। यह संख्या जिस वर्ग में आती हो उसमें एक गणना चिन लगाएं। ऐसा सभी 50 ओवरों की रन संख्या के लिए करें। आपको निम्न बारम बारता सानी मिलेगी। ऐसी सारणियों का उपयोग करते समय हम कुछ शब्दों का उपयोग करते हैं। जैसे वर्ग अंतराल, वर्ग की निम्न सीमा, उच्च सीमा, वर्गांक, मद्धी बिंदू, समावेशी वर्ग और समावेशी वर्ग आदी। आईए इन्ही समस्ते हैं। दारण में 0-4, 5-9, 10-14 आदी सभी वर्ग हैं। इस बारं बारता साने के किनी दो वर्गों को ध्यान से देखें। आप पाएंगे कि एक वर्ग की उच्च सीमा जहां खत्म होती है, अगले वर्ग की निम्न सीमा उसके बाद शुरू होती है। वहीं से नहीं अर्थात किसी वर्ग की उच्च सीमा अगले वर्ग की निम्न सीमा के बराबर नहीं है। ऐसे वर्ग समावेशी वर्ग कहलाते हैं क्योंकि वर्ग की निम्न और उच्च सीमा दोनों उसी वर्ग में समाहित होती हैं। वर्ग शूने से चार में शूने एक, दो, तीन, चार रन बनाने वाले ओवर शामिल है यानि पाँच परिस्थितियां अता इस वर्ग का अंतराल पाँच है इसी प्रकार पाँच से नौ में पाँच, छे, साथ, आठ, नौ रन वाले ओवर शामिल है यहाँ भी वर्ग अंतराल पाँच है अब देखिए जो पहला वर्ग शूने से चार है इसमें निमने सीमा शूने तथा उच्च सीमा चार है इसी तरह आप देखेंगे कि बाकी जो वर्ग है उसकी निमने सीमा क्रमशः पाँच, दस, पंद्र है और उच्च सीमा क्रमशः नौ, चौदा, उन्निस है हर वर्ग में उच्च व निमने सीमा का अंतर चार है इसी तरह वर्ग शूने से चार का वर्गांक मद्य बिंदू बराबर शून्य धन चार बटा दो बराबर दो इसी प्रकार पांच से नौ का वर्गांक बराबर पांच धन नौ बटा दो बराबर चौदा बटा दो बराबर साथ है इसी प्रकार अन्य वर्गों का वर्गांक निकाला जा सकता है